दोस्तों, साल की आखिरी पूर्णिमा फाल्गुन पूर्णिमा पर बन रहे कई सालों बाद खास ग्रह योग, तो इस बार की Holi भर देगी इन चार राशि वाले जातकों की किस्मत की झोली। दोस्तों, मार्च का महीना जैसे ऋतु परिवर्तन का महीना होता है, वैसे ही ग्रह परिवर्तन का महीना भी होता है। होलाष्टक काल में ग्रह उग्र प्रभाव देने लग जाते हैं। इस साल फाल्गुन पूर्णिमा है 17 और 18 मार्च को। 17 मार्च को Holika Dahan होगा और 18 मार्च को रंगों वाली Holi, और इसके 8 दिन पहले 10 मार्च से होलाष्टक की शुरुआत होगी। धर्म पंडितों के अनुसार होलाष्टक का प्रभाव तीर्थ क्षेत्रों में नहीं माना जाता, लेकिन इन 8 दिनों में मौसम परिवर्तन हो रहा होता है। व्यक्ति बीमारियों की चपेट में आ सकता है और ऐसे में मन की स्थिति भी अवसादग्रस्त रहती है। इसीलिए इस काल में शुभ कार्य वर्जित माने गए हैं। लेकिन होलाष्टक के 8 दिनों को व्रत पूजन और हवन की दृष्टि से अच्छा समय माना गया है। ज्योतिष विद्वानों के अनुसार अष्टमी को चंद्रमा, नवमी तिथि को सूर्य, दशमी को शनि, एकादशी को शुक्र, द्वादशी को गुरु, त्रयोदशी को बुध, चतुर्दशी को मंगल और पूर्णिमा को राहु उग्र स्वभाव के हो जाते हैं। इन ग्रहों के प्रभाव से मनुष्य की निर्णय क्षमता शीर्ण हो जाती है। इसी कारण मनुष्य अपने स्वभाव के विपरीत फैसले कर लेता है। शायद यही वजह है कि होलाष्टक के बाद Holi पर लोगों के मनों को रंगों की ओर, उत्साह की ओर मोड़ दिया जाता है। फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष में हो रहा ग्रहों का परिवर्तन बेहद महत्वपूर्ण है। पहला राशि परिवर्तन होगा कुंभ राशि में, जिसमें बुध गोचर करने वाले हैं। दूसरा राशि परिवर्तन सूर्य का मीन राशि में होगा, तो तुला में केतु गोचर करेंगे। बताया जाता है कि फाल्गुन में पूर्णिमा के दिन सूर्य कुंभ राशि में पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में होते हैं, जबकि चंद्रमा सिंह राशि में पूर्व फाल्गुन नक्षत्र में होते हैं। सूर्य हमारी आत्मा है तो चंद्रमा मन, इसका दोनों पर ही प्रभाव पड़ता है। यानी इस दिन परमात्मा सूर्य की ऊर्जा अपने भक्त चंद्रमा पर अपना पूरा ध्यान दे रही होती है, क्योंकि पूर्णिमा वो दिन है जब पूरा चंद्रमा दिखाई देता है। इसका अर्थ यह है कि देवता अपने भक्तों पर इस दिन पूरी कृपा दृष्टि बरसाते हैं और सिंह राशि के प्रभाव से इस दिन आसुरी ऊर्जा का दहन किया जा रहा है, परंतु भक्त को कोई नुकसान नहीं होता है। यही कारण है कि इस पावन पर्व पर कुछ राशियों के ऊपर ग्रहों का सकारात्मक प्रभाव पड़ता है, जिसमें अधिक शुभता लाते हैं। इस दिन बनने वाले कुछ खास शुभ संयोग इस साल Holika Dahan के दिन दुर्भ योग का निर्माण हो रहा है, जो ज्योतिषीय दृष्टिकोण से बेहद खास है। कुल 4 राशि वाले जातकों की किस्मत की झोली ये शुभ सहयोग भर देने वाले हैं। धन, भौतिक सुख, पारिवारिक सुख, प्रतिष्ठा, इन कई मामलों में ये जातक मालामाल बनने वाले हैं। तो इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें और जानें कि आपकी भी इसमें राशि शामिल है या नहीं। दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। दोस्तों, इस पर्व की सबसे खुशकिस्मत राशि आती है मेष राशि। मेष राशि के जातकों के भाग्य के द्वार अब खुलने वाले हैं। इस पर्व पर बन रहे शुभ संयोग अतिरिक्त धन से आपको मालामाल करेंगे। आपकी धन संबंधित सारी समस्याएं अब हल होने वाली है। किसी मित्र की सहायता से आय के अतिरिक्त स्रोत बनेंगे। अचानक कहीं से धन प्राप्ति होगी, लेकिन अति उत्साहित होकर खरीदारी न करें। ये आपके खर्च को काफी हद तक बढ़ा सकता है। व्यापार व्यवसाय में सुगमता आएगी। पूर्णिमा के आसपास के समय में व्यापार के लिए यात्रा पर जाना पड़ सकता है, जिसमें नए समझौते होंगे। व्यावसायिक रूप से अपने संसाधनों का सही उपयोग करेंगे। अपनी आमदनी बढ़ाने और रुके हुए कार्य को पूरा करने में मदद मिलेगी। नौकरी पेशा लोगों का कार्य स्थल पर मान सम्मान बढ़ेगा। पदोन्नति की उम्मीद कर सकते हैं। भूमि भवन के क्रय विक्रय से लाभ होने के योग्य हैं। सौंदर्य प्रसाधन से संबंधित व्यापार करने वालों के लिए ये समय शुभ है। प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे जातकों को सफलता तो मिलेगी, लेकिन परिणाम बहुत ज्यादा संतोषजनक नहीं होंगे। सही निर्णय से ही सही मार्ग मिलेगा, इसीलिए विचार विमर्श करके ही आगे की योजना बनाएं, सफलता अवश्य मिलेगी। अविवाहित जातक अपनी भावनाओं का इजहार करके नया रिश्ता शुरू कर सकते हैं। विवाहित जातक अपने जीवन साथी और ससुराल पक्ष से सहयोग पाएंगे। किसी सुखद समाचार की प्राप्ति होगी और घर में प्रसन्नता छाई रहेगी। परिवार के साथ आनंददायक समय बिताने के कई अवसर प्राप्त होंगे। कुल मिलाकर बहुत खुशियों भरा ये समय आपको हर तरह से लाभान्वित करेगा। दोस्तों, इस पर्व की दूसरी भाग्यशाली राशि है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों के लिए ये फाल्गुन पूर्णिमा धन, अपनों से सहयोग, प्रेम, व्यवसाय, इन सब मामलों में अति लाभकारी परिस्थिति का अनुभव कराएगी। अब तक की आपकी कड़ी मेहनत आपको वरिष्ठों से प्रशंसा और पहचान दिलाएगी। अचल संपत्ति में बढ़ोतरी होने के आसार हैं। आकस्मिक लाभ से आपकी वित्त स्थिति में उत्तम बदलाव आएगा। व्यापार व्यवसाय में बहुत ज्यादा बदलाव करने की चेष्टा न करें। विदेशों से लाभ मिल सकते हैं। अपने स्वास्थ्य की उपेक्षा न करें। इस समय कीमती सामान के योग देखभाल करने की आवश्यकता है, अन्यथा नुकसान के संकेत है। ये समय मेल जोल बढ़ाने का समय है। अपने साथी के साथ कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे जो आनंददायक रहेगा। जीवन में सुख शांति का अनुभव करेंगे। अब काल चक्र का बदलाव आपके हक में होता जाएगा और मन में प्रसन्नता छाई रहेगी। अपने मित्र परिजनों की मदद और अपने विवेक से सभी समस्याओं का समाधान खोजने में कामयाब हो पाएंगे। दाम्पत्य जीवन में बेहतर तालमेल बना रहेगा।
जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर मन में चिंता उत्पन्न हो सकती है। घर में नई जिम्मेदारियां बढ़ेंगी। माता पिता का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा। कुल मिलाकर इस समय आपके लिए लाभदायक स्थिति बनी हुई है, तो दिल खोलकर Holi के मजे लूटें। दोस्तों, अब अगली यानी तीसरी खुशनसीब राशि है मकर राशि। मकर राशि के जातकों का भाग्य इस पर्व काल में सातवें आसमान पर होगा। अत्यंत धनदायी, शुभ फलदायी ये पर्व आपके लिए रहने वाला है। जमीन जायदाद के क्षेत्र से अगर आप जुड़े हों तो विशेष लाभ के योग्य हैं। इस काल में कठोर बर्ताव और जल्दबाजी से बचें। यदि आप अपनी इस प्रवृत्ति पर काम करते हैं तो ये काल अवसरों से भरा रहेगा। आपको किसी महत्वपूर्ण परियोजना का नेतृत्व करने का मौका मिल सकता है। लोगों पर प्रभाव डालने की आपकी क्षमता बढ़ेगी, जिससे आपको व्यवसाय के लिए कुछ लाभदायक सौदों पर बातचीत करने में मदद मिलेगी। इच्छा अनुसार अतिरिक्त धन की प्राप्ति होगी, लेकिन निवेश विचार विमर्श करके ही करें। आपकी संतान अपने संबंधित क्षेत्र में लगातार प्रगति करने की संभावना है, जिससे आपको गर्व होगा। यदि आप संपत्ति खरीदने या बेचने की योजना बना रहे हैं तो ये एक अनुकूल अवधि होगी। यहां से एक समतुल्य बनाकर आगे बढ़ेंगे तो जीवन में सुख समृद्धि के योग भी बनते चले जाएंगे। यात्राओं का आनंद ले सकते हैं। समय आपको कोई अच्छे मौके देगा। ऐसे में कुल मिलाकर ये उचित समय है अनुकूलता का लाभ उठाकर आगे बढ़ने का। तो चिंता छोड़िए और Holi में दिलों को जोड़िए। दोस्तों, बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के जातकों के लिए ये पर्व खुशियों की सौगात लेकर आएगा। आपको व्यापार व्यवसाय में अप्रत्यक्ष प्रगति नजर आएगी। कार्य क्षेत्र में वरिष्ठों की कृपा बनी रहेगी और सहकर्मियों का पूरा साथ बना रहेगा। इससे आप अपने कार्य को वक्त पर सफल संपन्न करने में कामयाब होंगे। आपकी प्रतिस्पर्धा भावना बनी रहेगी, लेकिन अपने विरोधियों के साथ सीधे टकराव से बचें। पूर्णिमा के आसपास के समय में मन मुताबिक पद पर उन्नति या फिर स्थानांतर भी संभव है। कारोबार के सिलसिले में की गई यात्राएं आपके लिए फलदायी साबित होंगी। कार्य में सफलता धनदायी सिद्ध होगी। अपार धन की प्राप्ति करेंगे। आपके साथ ही आपके भाई बहनों को भी धन संपत्ति प्राप्त हो सकती है। प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे छात्राओं को अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से थोड़ी सावधानी बरतें। नींद से जुड़ी कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। प्रेम संबंधों के विषय में ये समय सुख समृद्धि लेकर आएगा। जीवन में एक नए पड़ाव को महसूस करेंगे। धार्मिक गतिविधियों में रुचि बढ़ेगी। संतान पक्ष की तरफ से कोई शुभ सूचना मिल सकती है। सामाजिक और राजनीतिक गतिविधियों में शामिल होने का मौका मिलेगा। आपको सौभाग्य का साथ मिलेगा। सोचे हुए कार्य अचानक पूरे हो जाएंगे। सुख सुविधाओं चीजों पर धन खर्च होगा। विवाहित जातकों के दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी। पूरे परिवार का साथ सहयोग मिलेगा। तो अनेक तरह से लाभ दिलाने वाली ये फाल्गुन पूर्णिमा आपको ढेर सारी खुशियां देकर जाएगी। ये फाल्गुन पूर्णिमा इन चार राशि वाले लोगों के लिए ढेर सारी खुशियां देकर जाएगी। दोस्तों, धन, सुख, समृद्धि, रुतबा, पैसा सब माता लक्ष्मी की देन है। माता लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के लिए कमेंट बॉक्स में लिखें जय माता लक्ष्मी। माता रानी के लिए एक लाइक तो बनता है।